देश में नागरिकता संशोधन कानून यानी CAA लागू होने से इसके कारण पड़ने वाले असर को भांपते हुए कई राजनीतिक दलों ने इसका विरोध शुरू कर दिया है। बढ़ते विरोध को देखते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कड़े शब्दों में कह दिया है कि केंद्र सरकार की नागरिकता से संबंधित कानून बनाने और उन्हें लागू करने का अधिकार है, इसे निरस्त करना संभव नहीं है। हालाँकि अब विपक्षी दलों ने अमित शाह को ही आड़े हाथों लिया है। उनका यह भी कहना है कि वो पश्चिम बंगाल और असम में चुनाव जीतने के लिए अपना पहले वाला हथियार फिर से इस्तेमाल कर रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने कहा कि मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आज सारी सरकार मिलकर अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ है। आप भारी संख्या में पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के लोगों को यहाँ बसाना चाहते हैं, उन्हें कहाँ से नौकरियाँ देंगे? पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरियों का इंतजाम करें, उनके लिए घर कहाँ से आएँगे? अपने देश में लोगों के पास नौकरी और घर नहीं। अमित शाह के बयान पर Arvind Kejriwal क्या कुछ कह रहे हैं, जरा एक बार आप भी सुनिए।
आज सुबह माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने जो कल मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसके ऊपर उन्होंने बयान जारी किया है, उसी का जवाब देने के लिए मैं आज आपसे मुखातिब हो रहा हूँ। मैंने उनका बयान सुना माननीय गृह मंत्री जी का। अपने पूरे बयान में जो प्रश्न मैंने कल उठाए थे उसका किसी भी एक भी प्रश्न का उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने केवल मुझे गाली गलौज किया है, केजरीवाल भ्रष्ट है, केजरीवाल ये है, केजरीवाल ऐसा है, केजरीवाल वैसा है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आज हम पूरा देश मिलके, सारी सरकारें मिलके अपने देश के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ हैं। जो इतनी भारी संख्या में बाहर से आप पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोगों को हमारे देश में लाके बसाना चाहते हो, उनको नौकरियाँ कहाँ से दोगे? उनके लिए नौकरियाँ कहाँ से आएँगी? पहले अपने बच्चों के लिए तो नौकरी का इंतजाम कर लो। ये मेरा कल मूल प्रश्न था, उनके लिए घर कहाँ से आएँगे जो आप इतनी बड़ी संख्या में पाकिस्तान से, बांग्लादेश से लोगों को लाके अपने देश में बसाना चाहते हो, माइग्रेशन करवाना चाहते हो, वो उनके लिए घर, उनके लिए नौकरियाँ, उनके लिए संसाधन कहाँ से आएँगे? अपने देश में इतनी गरीबी है, अपने देश में ऑलरेडी लोगों के पास नौकरियाँ नहीं है, घर नहीं है, उनको कहाँ से लाके बसाओगे?
CAA पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ कहती हैं कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से लोगों को वापस लाया जाएगा और यहां बसाया जाएगा, इससे दंगे होंगे, इन सब के कारण अपराध दर में वृद्धि होगी। क्या हमारी समस्याएँ खत्म हो गई हैं? क्या महँगाई, गरीबी खत्म हो गई है या बेरोजगारी खत्म हो गई है? लगभग 11 लाख पूंजीपति देश छोड़कर चले गए हैं। पीएम नरेंद्र मोदी को उन्हें वापस लाना चाहिए। प्रियंका कक्कड़ को सुनिए, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी की।
चीज जहाँ तक CAA का सवाल है, ये पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से लोगों को लाकर बसाया जाएगा हमारे देश में। उनको कहाँ बसाया जाएगा? आप खुद ही सोचिए कि आपके घर के आगे अगर एक झुग्गी लगाए और उसमें एक पाकिस्तानी हो तो क्या आपके घर की बेटी, आपकी बेटी आप सुरक्षित फील करेंगे? भाजपा लेती है गारंटी लॉ एंड ऑर्डर की। भाजपा यहाँ पे दंगे होंगे, यहाँ पे सौहार्द बिगड़ेगा, यहाँ पर चोरियाँ डकैतियाँ बढ़ेंगी। क्या ये कराना चाहती है भाजपा? भाजपा क्या हमारे मुद्दे खत्म हो गए? क्या देश में महँगाई खत्म हो गई? क्या देश में बेरोजगारी खत्म हो गई? क्या देश में गरीबी खत्म हो गई? जो ये और देशों के गरीब यहाँ लाकर बसाना चाहते हैं। हमारे देश के लखपति, करोड़पति, पूंजीपति लगभग 11 लाख लोग देश छोड़कर चले गए हैं। वो लोग नौकरियाँ देते थे हमारे देशवासियों को। मोदी जी को उनको वापस लेकर आना चाहिए, ना कि सब लोगों, सारे देशों के गरीब लोगों को हमारे देश में बसाकर और हमारे रिसोर्सेज के ऊपर, संसाधनों के ऊपर, हमारे बच्चों के संसाधनों के ऊपर हिस्सा डालना चाहिए।
CAA पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर Congress के सांसद मणिकम टैगोर ने कहा कि कोरोना महामारी से पहले CAA बिल संसद में पारित हुआ था और नियमों को बनाने में उन्हें साढ़े चार साल लग गए। वो पश्चिम बंगाल और असम में विभाजन करना और चुनाव जीतना चाहते थे, फिर से वो पश्चिम बंगाल और असम जीतने के लिए उसी हथियार का उपयोग कर रहे हैं। अमित शाह का लोगों को धोखा देने का प्रयोग काम नहीं करेगा। उत्तर प्रदेश के Congress प्रमुख अजय राय कहते हैं कि आज ध्रुवीकरण की राजनीति हो रही है, नागरिकता देने के बाद जो की जा रही है, जो नागरिक हैं उनको तो रोजगार दे नहीं पा रहे हैं, उनसे भेदभाव हो रहा है और आप बाहर के लोगों को नागरिकता दे रहे हैं। ध्रुवीकरण की राजनीति करने के लिए CAA लागू हुआ है। जब ये कानून राज्यसभा और लोकसभा में पास किया गया था, उसी दौरान इस कानून को लागू करना चाहिए था। अमित शाह के बयान पर अजय राय की ये टिप्पणी सुनिए।
ध्रुवीकरण की राजनीति हो रही है, नागरिकता देने की बात कर रहे हो। जो नागरिक है उनको तो रोजगार दे नहीं पा रहे हो, जो लोग आपके यहाँ रह रहे हैं उनको आप रोजगार काम नहीं दे पा रहे हो, उसमें भेदभाव हो रहा है। आप बाहर के लोगों को नागरिकता दोगे, यहाँ का रोजगार नहीं है, यहाँ लोगों को काम नहीं है, लोगों का धंधे नहीं चल रहे हैं, सब लोग नौजवान बेकार घूम रहा है और आप बड़ी बड़ी बात दूसरे देश के लोगों को लाके नागरिकता देने की बात कर रहे हैं। जो लोग यहाँ हैं पहले इनको नौकरी दीजिए। जो आपने कहा था दो करोड़ नौकरी कहाँ गई? दो करोड़ नौकरी दस साल बीस करोड़ लोग हो गए, हर साल दो करोड़ ना, बीस करोड़ लोगों को नौकरी दिया। हमें जहाँ तक जानकारी है कि बीस करोड़ लोगों की नौकरी चली गई, वो बेरोजगार हो गए, वो सड़कों पर घूम रहे हैं, वो स्विगी या जोमेटो गाड़ी लेकर भर रहे, घर घर खाना पहुँचा रहे हैं लोगों के। निश्चित तौर से आप गलत, आपने ध्रुवीकरण की राजनीति करने के लिए इसमें लागू किया है। अगर इसको लागू करना था तो जब ये कानून पास किया गया राज्यसभा लोकसभा, उसी दौरान आपको कानून लागू कर देना चाहिए था। ये ही इसीलिए सब लोग भयभीत हैं, डरे हैं कि आप कहीं ना कहीं, जैसे आपने नोटबंदी करके जीएसटी लगा के लोगों का शोषण किया, लोगों को परेशान किया, इसी प्रकार आप देश के नागरिक को, देश की एक भोली भाली जनता को परेशान करने का काम करेंगे। जो हिंदुस्तान के नागरिक हैं, जो इनके वोटर हैं, अब यहाँ काशी में बाबा विश्वनाथ की नगरी में जहाँ के मोदी सांसद हैं, उनको तो नौकरी मिल ही नहीं रही है, उनको तो काम मिल ही नहीं रहा है। अभी अमूल की फैक्ट्री आपने खोला है, सब गुजरात के लोगों को ले आके भर रहे हो, वहाँ कह रहे हैं बाहरी, यहाँ लोकल लोगों का वहाँ काम नहीं है, केवल गुजरात के लोग आ रहे हैं और यहाँ के लोग वहाँ केवल नीचे प्यून का और झाड़ू लगाने डेली वेजेस पे आउटसोर्सिंग पे आप रख रहे हैं। आप बाहर के लोगों को ला के नागरिकता देके क्या करेंगे? और संख्या बढ़ाएँगे और बेरोजगारी पैदा करेंगे और आपस में वैमनस्यता पैदा होगी। जो लोग हैं पहले उनको रोजगार दीजिए, उनको काम दीजिए। और मोदी से तो मैं यही कहें, कहूँगा अमित शाह जी से कि काशीवासी इनको काम दीजिए। बेकारे लगातार दो दो बार सांसद चुन के प्रधानमंत्री चुनकर आज यहाँ के लोग बेरोजगार, बेरोजगार घूम रहे हैं, लोगों के पास काम नहीं है, धंधे नहीं है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान पर आरजेडी सांसद मनोज झा ने कहा कि पहले के समय में चुनावों में इस तरह की भाषा का इस्तेमाल नहीं किया जाता था। पार्टियाँ चुनाव जीतती थीं और हारी थीं, लेकिन विपक्ष के लिए इस तरह के अशोभनीय शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। दिसंबर 2019 में सीएए पारित किया गया था। उत्पीड़न सिर्फ धार्मिक नहीं है, राजनीतिक भी है। आरजेडी के सांसद और कद्दावर नेता मनोज झा सीएए पर क्या कह रहे हैं, उन्हें भी सुनिए।
ये शत्रुता की और इस तरह की जुबान भारतीय राजनीति में पहले नहीं थी। चुनाव जीतते थे लोग, चुनाव हारते थे, लेकिन अपने प्रतिद्वंदी के लिए इस प्रकार की अशोभनीय भाषा का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। मैंने तो CAA पर माननीय गृह मंत्री जी का तब भी भाषण सुना। 2019 में दिसंबर के महीने में ये पास हुआ, हमने अपना प्रतिरोध दर्ज किया था। क्यों? क्योंकि संविधान सम्मत नहीं है। दूसरा, तमिल हिंदुओं ने क्या बिगाड़ दिया आपका? और प्रोसिक्यूशन सिर्फ रिलीजियस नहीं होता है, पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन भी होता है। अगर आप इन देशों का ही नाम ले रहे हैं तो इसमें कई इस्लाम में भी सेक्ट हैं जिनका प्रोसिक्यूशन होने की बात आती है। तो ये एक, एक तरफा नजरिया हम चाहते थे कि समेकित नजरिया में तब्दील हो, लेकिन उसका अभाव है प्रधानमंत्री जी में भी और गृह मंत्री जी से भी। बस इतना आग्रह करेंगे कि चुनाव की गर्मी बहुत बढ़ेगी, आपस में व्यवहार में गर्माहट बनी रहे।
सीपीआईएम मार्क्सवादी नेता वृंदा करात का कहना है कि पूरा देश अमित शाह को याद दिलाना चाहेगा कि मार्च 2020 में उन्होंने लोकसभा में कहा था कि क्रोनोलॉजी समझिए, पहले हम लोग CAA लाएँगे और उसके बाद हम एनआरसी लाएँगे और ये केवल असम में ही नहीं पूरे देश में लागू होगा। वहीं पूर्वोत्तर ने जब इसका विरोध किया था तब अमित शाह ने कहा था कि CAA और एनआरसी के बीच कोई संबंध नहीं है। वृंदा करात का बयान सुनकर आप वाकई में हैरान रह जाएँगे।
अमित शाह जी को पूरे देश याद दिलाना चाहेगी कि अमित शाह जी ने मार्च 2020 में लोकसभा में जो बयान दिया था, क्रोनोलॉजी समझिए, पहले हम लोग CAA लाएंगे और उसके बाद हम लोग एनआरसी लाएंगे और ये केवल आसाम में नहीं, ये देश भर में लागू होगा। 2020 मार्च महीना लोकसभा के रिकॉर्ड निकाल के देख लीजिए। और चुनाव के पहले जब आसाम में और पूरे नॉर्थ ईस्ट में और देश भर में जब इसका विरोध हो रहा है, तो अमित शाह जी ये कह रहे हैं कि एनआरसी और CAA का कोई लिंक नहीं है। तो पहले वो पूरे देश को बोले, तो लोकसभा को उन्होंने क्यों ये बयान दिया? तो ये सारे जो बीजेपी आरएसएस के जो लीडर्स हैं, ये चुनाव को सामने रखकर कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। हकीकत जो है वो क्रोनोलॉजी है। या तो अमित शाह कहे कि हमने झूठ बोला लोकसभा में, हमने मिसलीड किया लोकसभा को, वो वापस ले उस बयान को।
टीएमसी के नेता सागरिका घोष ने भी अपने बयान में कहा कि गृह मंत्री अमित शाह बंगाल सरकार पर घुसपैठियों और शरणार्थियों के बीच अंतर नहीं करने का आरोप लगा रहे हैं। ममता बनर्जी पर राष्ट्रीय सुरक्षा से समझौते करने का आरोप लगा रहे हैं। आप कब तक इस घुसपैठिया पर राजनीति जारी रखेंगे? इधर डीएमके के प्रवक्ता टीकेएस इलांगोवन ने भी कहा कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर का मतलब है कि वहां रहने वाले लोग भारतीय हैं। उन लोगों को क्या होगा जो वापस आना चाहते हैं? वो भी मुस्लिम हैं, लेकिन क्या वो भारतीय नहीं है? अगर वो भारतीय नहीं है तो क्या आप दोहरा गेम नहीं खेल रहे हैं? ये केवल मुसलमानों के प्रति बीजेपी की नफरत को दिखाता है, ना कि देश हित में। लगातार विपक्षियों का हमला झेल रहे हैं अमित शाह। CAA आने के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने एक एक करके सबका जवाब दिया है। आपको बता दें कि अमित शाह ने एक इंटरव्यू में विपक्षी नेताओं पर तुष्टिकरण की राजनीति करने का आरोप लगाया। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि CAA मोदी सरकार द्वारा लाया गया है और इसे रद्द करना तो संभव है ही नहीं, कोई वापसी नहीं होगी। उन्होंने ये बात जोर देते हुए कही कि लोकसभा चुनाव के बाद सभी राजनीतिक दल साथ आएंगे और सहयोग करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह से सवाल पर उन्होंने कहा कि क्या आपके पास अधिकार है कि आप इसके लागू होने से इनकार कर सकते हैं? उन्होंने कहा कि ये लोग समझते हैं कि उनके पास अधिकार नहीं है। हमारे संविधान में नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का अधिकार केवल संसद को दिया गया है। कानून और उसके लागू करने का अधिकार केंद्र का क्षेत्र है, न कि किसी भी राज्य का। उन्होंने आगे कहा कि हमारे संविधान का अनुच्छेद 11 संसद को नागरिकता के संबंध में नियम बनाने की सारी शक्तियां देता है। मुझे लगता है कि चुनाव के बाद हर कोई सहयोग करेगा और तुष्टीकरण की राजनीति के लिए दुष्प्रचार नहीं होगा। आपको बता दें, नागरिकता संशोधन विधेयक 11 दिसंबर 2019 को संसद से पारित हुआ था। एक दिन बाद ही इस विधेयक को राष्ट्रपति की सहमति मिल गई थी। CAA के जरिए पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी और ईसाई समुदाय से संबंधित जो अल्पसंख्यक हैं, उन्हें भारतीय नागरिकता देने में आसानी होगी। ऐसे अल्पसंख्यक 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत में प्रवेश कर चुके हैं, सिर्फ उन्हें ही CAA कानून के तहत नागरिकता मिलेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।